तो राहूल जी ने जो बोला है हम उसके साथ हैं और बीजेपी सिक्खों की भावनाओं के साथ खेलना बंद करें कुछ ऐसे सिक्ख जो गदार तरीके से काम करते हैं बीजेपी में जाकर उनको आगे खड़ा करके राहूल गांदी जी के जिस तरीके से खलाब बोला जा रहा है और धमकिया दी जा रही है और जान से मारने तक दमकिया दी गई हैं ये देश की डेमोक्रिटिक सिस्टम के लिए अच्छा नहीं है किस तरफ बीजेपी सरकार देश को ले जा रही है ये बीजेपी को सोचना किस तरीके से जी जो फाल तुम्हारे पुरवर्जों का हुआ तुम्हारा भी होगा यह धंकियां जो दी गई है इन पर उसी समय पर्चा हो जानी है चाहिए था और मैं मांग भी करते हैं कि उन पर पर्चा हो और यह जो सारा कुछ हो रहा है अलेक्शन को देखकर जो मुएनम उनसे दियान लोगों का बढ़काने के लिए उनकी इंटेंशन डाइवर्ट करने के लिए ये सारा कुछ हो रहा है मैं पूछना चाहता हूं कि पंजाब एक फेती परदान सुबा है बहुत तरीके से पंजाब को तहस उस बहां की अर्थवास्ता तहस नैस करने के लिए किसान के खिलाब कारवाईया की जाती उनके खिलाब काले कनून लेकर आते हैं इस बार भी एक चो ने की फसल है पैड़ी वहां आज तक शैलरों में चाबर रूर रहा है उठाया नहीं गया हर शैलर वाड़े को एक से दस क्रोड रपे तक का घाटा पड़ गया है सरकार चाहती है के पंजाब में खेती ना हो इसलिए खेती वालों को हरान किया जा रहा हुआ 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 हु देख लें चैना में ये कहा था अरे बगवान बचाए भाई पता नहीं पिछले जनम में क्या पाप किये थे के इंडिया में पैदा हो गए ये मैंने नहीं बोला ये बीजेपी के उस समय परदान मंत्रियां जो आज उन्होंने बोला हुआ था बाहर चैना में जाकर चैना भी बाहर का देश है बात अंदर और बाहर की नहीं है आज मीडिया इतना है कि आप यहां बात करो या बाहर बात करो बात दो चरह तरव फैलती बात ये है कि उसका बात का मतलब क्या है मतलब ये है कि आने वाले समय में मिल्योर्टी को देखने के बीए बीज कॉंग्रस यह सिक्ष उसके अभारी है और हमों के जो बियाना उसके साथ है जन्यावादा